हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Commerce guruji पर। और जो क्लास 11th का चैप्टर 4 business services स्टार्ट हुआ था उसके दो पार्ट मैंने अपलोड कर दिए थे और आज हम करने वाले हैं इंश्योरेंस एंड एश्योरेंस से। पूनम गांधी से हम कर रहे थे, पूनम गांधी की बुक से। और जिन्होंने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियोस जाके देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा whatsapp नंबर मिल जाएगा और मेरी इंस्टाग्राम आईडी भी मिल जाएगी, वहाँ पे भी मेरे को फॉलो कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए, generally the terms insurance and assurance are considered the same thing but these two are not synonyms. जो इंश्योरेंस और एश्योरेंस वर्ड है वो एक तरीके से लगता है, लेकिन इनकी जो मीनिंग है वो दोनों अलग-अलग है। Assurance refer to a contract in which the sum assured is bound to be paid sooner और लेटर। एश्योरेंस का मतलब है जैसे आपने 5 साल का बीमा करवाया तो पैसा 5 साल बाद भी मिलेगा, और अगर 5 साल से पहले उस इंसान की डेथ हो गई तब भी मिलेगा, यानी पैसा तो मिलेगा। लेकिन इंश्योरेंस के केस में जब तक वो लॉस नहीं होगा तब तक उसे पैसा नहीं मिलेगा। For example, in case of fire insurance the compensation is given to be insured only when the he suffer loss due to fire. Fire insurance के केस में पैसा आपको जब ही मिलेगा जब फायर से आपको नुकसान हुआ है। The contract of life insurance is a contract of assurance. जो लाइफ इंश्योरेंस होता है वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एश्योरेंस होता है। क्यों? अगर जो कॉन्ट्रैक्टर है उसकी डेथ हो गई तो अभी पैसा मिलेगा, या डेथ नहीं हुई वो टर्म एक्सपायर हो गया तब भी पैसा मिलेगा, जो भी पहले आ जाए। The term insurance is used when the risk is uncertain as fire may break out and it may not also. Insurance जब आता है जब जो रिस्क है वो अनसर्टेन है, आपको नहीं पता कि नुकसान कितना होगा। In assurance the risk is certain as a person has to die sooner और लेटर। लेकिन एश्योरेंस में रिस्क सर्टेन है, इंसान या तो अभी मरेगा या बाद में। In other words, term assurance is used where compensation is guaranteed to be paid only on happening of an event. Insurance का मतलब क्या है? जहाँ पे कंपनसेशन गारंटेड मिलेगा, लेकिन जब, जब वो हैपनिंग ऑफ द इवेंट हो जाएगा, जब वो नुकसान होगा। लेकिन एश्योरेंस में कंपनसेशन मिलेगा ही मिलेगा। तो यहाँ पर डिफरेंस ये रखा है जो अभी हमने ऊपर बात करी उसी में कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस में जो इंश्योर्ड है उसको लॉस होना चाहिए तभी पैसा मिलेगा, लेकिन इसमें जो भी या उसकी डेथ हो जाए या पहले, जो भी पहले हो जाए वो हो जाएगा। इंश्योरेंस में जो रिस्क होता है वो अनसर्टेन होता है, उसमें सर्टेन होता है। जैसे एग्जांपल है फायर इंश्योरेंस, मरीन इंश्योरेंस, ये एग्जांपल है इंश्योरेंस के, और लाइफ इंश्योरेंस एग्जांपल है एश्योरेंस का। तो यहाँ पे टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस ये रखे हैं आपको चार, life insurance, fire insurance, marine insurance और हेल्थ इंश्योरेंस। तो वन बाय वन हम देखते हैं जरा इनको। सबसे पहला है आपका लाइफ इंश्योरेंस। लाइफ इंश्योरेंस का मतलब क्या है सर? लाइफ इंश्योरेंस का मतलब है कि जो रिस्क है वो दो तरीके के हैं, risk of dying too early और risk of dying too late. यानी कि बहुत जल्दी मरने का रिस्क है आपको, कि आपको लगता है कि बहुत जल्दी डेथ हो जाएगी, या बहुत लेट मरने का रिस्क है कि आप लंबे समय तक चलोगे।
Generally people take life insurance policy when they fear of dying too early. Basically जो इंसान पॉलिसी लेता है वो इसीलिए लेता है कि उसे डर है कि उसकी मौत कहीं जल्दी ना हो जाए। Then to provide financial support to their family they take life insurance policy. इसीलिए अपनी फैमिली को अपने जाने के बाद फाइनेंशियल सपोर्ट मिल सके, इसीलिए वो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेता है। Sometime people take life insurance policy to get financial support and economic independence during the old age. कभी कभी लोग इसलिए भी फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए एल आई सी लेते हैं कि जब वो बुढ़े हो जाएंगे तो पेंशन के रूप में ऐसे मिलता रहे। When people think of living too late, then to get some financial support during age, old age, also the insurance policy taken. यानी कि जैसे मान लीजिए आपका कोई बिजनेस है, प्राइवेट बिजनेस है, अब जब बुढ़ापा आ जाएगा तब तो आप इतना काम नहीं कर सकते हो, तो आपको एक पेंशन के रूप में पैसा मिलता रहे, इसलिए भी हम एल आई सी लेते हैं। In life insurance the sum assured is paid at the death और on maturity period whichever comes earlier. Life insurance में जो पे सम है वो या तो आपकी डेथ होने के बाद मिल जाएगा या मेच्योरिटी टाइम यानी जितने साल का वो कंप्लीट हो, जो भी पहले आ जाए तब पैसा मिल जाएगा। If a person dies early his family get compensation amount and if a person survive then he she himself herself can get the policy amount. वही कह रहा है कि अगर उसकी डेथ हो गई तो उसकी फैमिली को अमाउंट मिल जाएगा, नहीं हुई तो कोई भी पैसा ले सकता है। In life insurance, the insured has to pay fixed amount of premium and in return the compensation is assured at his death or at the maturity period, whichever comes early. Life insurance में हमें एक फिक्स अमाउंट से प्रीमियम देना पड़ता है और इन रिटर्न जब उस पर्सन की डेथ हो जाएगी या वो टाइम कंप्लीट हो जाएगा, जो भी पहले आ जाए तब उसे पैसा मिलेगा। For fixing the premium amount the insurance company rely on the statistics of mortality, death and morbidity illness. यानी कि जब वो प्रीमियम का अमाउंट फिक्स करते हैं तो वो देखते हैं कि कब तक उसकी डेथ हो सकती है या कोई बीमारी वगैरह तो नहीं है। It is hard to predict when a person will die, so insurance company rely on the stat data for fixing the premium amount. भाई ये तो किसी को नहीं पता कब किसकी डेथ हो जाए, तो इसमें जो प्रीमियम अमाउंट होता है वो अपने हिसाब से देखते हैं। In life insurance contract the premium can be paid monthly, quarterly, half yearly या एनुअली। लाइफ इंश्योरेंस में आप मंथली भी पैसा पेड कर सकते हो, क्वार्टरली भी कर सकते हो, हाफ ईयरली भी कर सकते हो, एनुअली भी कर सकते हो। और insurer pay the policy amount of death और जो भी मतलब पहले आ जाए वो। The principle of indemnity, principle of contribution, principles of subrogation are not applicable to life insurance policy. अभी हमने पीछे पढ़ा था इंश्योरेंस के प्रिंसिपल, तो जो हमारा प्रिंसिपल्स ऑफ इंडेमनिटी है, प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन है और प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन है, वो इसमें काम नहीं करते। मेन एलिमेंट्स क्या है? सबसे पहला, the contract of life insurance is a contract of utmost good faith. जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ लाइफ इंश्योरेंस है वो एक कॉन्ट्रैक्ट है यूटमोस्ट गुड फेथ, यानी कि जो भी इंश्योरर है और जो इंश्योर्ड है वो आपस में सारी बात डिस्क्लोज कर लेंगे।
The assumed should be honest and must disclose all material fact about his health to insurer. भाई आप अगर इंश्योरेंस करवा रहे हैं तो आपको अपनी सारी बातें जो जो उस इंश्योरेंस कंपनी वाले को चाहिए, ज़रूरत है, वो बतानी पड़ेगी, वो भी सही सही। Second, the insurable interest must be present at the time of taking policy. Insurable interest at the time of maturity is not necessary. जब आप पॉलिसी ले रहे हो तब आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए, या तब नहीं जब वो मैच्योरिटी हो जाए। Life insurance contract is not a contract of indemnity. The life of human being cannot be compensate. That is why the amount payable life insurance the health of insurance is fixed in advance. जो लाइफ इंश्योरेंस का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी नहीं होता। हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते किसी भी इंसान कैसे मर सकता है, लेकिन उसे पैसा मिलेगा ही मिलेगा। तो ये थी हमारी एल आई सी की बात, life insurance. Fire insurance. Fire insurance is a contract under which one party in return for a consideration agree to indemnify the other party for the financial loss which the latter may suffer due to damage to the property incurred by fire. Fire insurance एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जहां पे जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, अगर आग लगेगी तभी पैसा मिलेगा और वो भी जितना नुकसान हुआ है उतना मिलेगा। The contract containing the terms and condition is known as policy. जिस कॉन्ट्रैक्ट में सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं उसे पॉलिसी कहते हैं। Generally the fire, the fire policy contain the name of the party, description of the insured property, the sum for which the property insured और अमाउंट, ये सारी चीज़ उसके अंदर होती है। Generally the period of insurance is 1 year, एक साल का होता है basically. Fire insurance provide protection against the loss और डैमेज बाय फायर, या फिर लाइट से या किसी एक्सप्लोसिव से। फायर मीन्स एक्चुअल फायर है ना, ये एक्सीडेंटल होना चाहिए, इंटेंशनली नहीं होना चाहिए, अपने चाह से नहीं होना चाहिए। फायर पॉलिसी कवर करती है अगर आपके यहाँ आग लग गई है किसी भी तरह के, ठीक है ना। तो सारे प्रिंसिपल कवर होते हैं हमारे फायर इंश्योरेंस में। जितने भी इंश्योरेंस थे, इंश्योरेंस के प्रिंसिपल थे, वो सारे प्रिंसिपल इस पर लागू होते हैं। मेन एलिमेंट्स क्या है? The insurable interest should be present at the time of taking policy, और जब लॉस हो तब भी। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ फायर इंश्योरेंस एक, और ये भी यूटमोस्ट गुड फेथ, यानी सारी बातें पढ़ने बतानी पड़ेगी ताकि हर चीज़ वहाँ पे ऑलरेडी डिस्क्लोज हो पहले से ही। प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी इस पर लागू होता है ताकि आपको जितना पैसा, जितना आपका लॉस है उतना मिले। कंपनसेशन जब ही दिया जाएगा जब आपको नुकसान होगा आग से। डॉक्ट्राइन ऑफ कॉजा प्रॉक्सिमा भी लागू होता है, यानी कि जहाँ पे कॉजेज दी जाते हैं कि अगर आपको इन इन चीज़ों से नुकसान होगा तभी पैसा मिलेगा। Marine insurance, see A contract of marine insurance can be defined as an arrangement under which the insurer undertakes to indemnify the insurer in the manner to the extent thereby agreed against marine losses. मतलब इसमें भी एक तरीके से आपका वही है, फायर इंश्योरेंस की तरह नुकसान होगा तभी पैसा मिलेगा, लेकिन ये बेसिकली समुद्र पर जो जहाज वगैरह होते हैं उनके लिए होता है। Marine risk are the perils of sea, जैसे स्टॉर्म्स आ जाए, है ना, कोलिजन हो जाए, capture, seizure, sinking of ship, ये सारे चीज़ों अगर होती हैं तब आपको क्या मिलता है, इंश्योरेंस का पैसा मिलता है। तो मरीन इंश्योरेंस एक कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन इंश्योर्ड और इंश्योरेंस के बीच में। The insured may be cargo owner भी हो सकता है, शिप ओनर भी हो सकता है, फ्रेट रिसीवर भी हो सकता है। The insurer is known as underwriter. The insured pay a particular sum, जो जिसको हम प्रीमियम कहते हैं, और उसके बदले में अगर उसे कोई नुकसान होता है, डैमेज होता है सी पिल्स की वजह से, इनकी वजह से, तो उसे उसका पैसा मिलता है। तो किस किस टाइप के होते हैं यहाँ पर? यहाँ पर तीन टाइप के दे रखे हैं। सबसे पहला दे रखा है आपको cargo insurance. This form of marine insurance include the cargo और the goods contain in the ship and the personal belonging of the crew and the passenger. जो भी वहाँ के लोग होते हैं या क्रू होता है, उनके जो गुड्स वगैरह हैं, उनका जब आप इंश्योरेंस करवाते हो तो वो कार्गो इंश्योरेंस होता है। हुल इंश्योरेंस, इसमें पूरी शिप इंश्योर्ड होती है। अब क्या क्या होता है उसमें? उसमें जो फर्नीचर है, फिटिंग्स है, टूल्स है, मशीन है, इंजन है, फ्यूल है, इन सब का जो इंश्योरेंस होता है उसे हुल इंश्योरेंस कहते हैं। Freight insurance, such insurance provide protection against the loss of freight. In many case the owner of the goods pay the freight only when deliver of goods. कभी कभी एक ऐसा केस आता है कि जो मालिक है गुड्स का वो पैसा जब ही देता है जब उसको गुड्स मिल जाए। तो उसके दौरान अगर मान लो डैमेज हो गया, चोरी हो गया या कुछ नुकसान हो गया, तो उसके लिए हम इंश्योरेंस जो करवाते हैं उसे हम कहते हैं फ्रेट इंश्योरेंस। तो मेन एलिमेंट्स क्या है हमारे इंश्योरेंस के? The insurable interest should be present. जब आपको लॉस हो तब आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए। उटमोस्ट गुड फेथ भी इस पे भी लगेगा, इंडेमनिटी भी लगेगा इस पे, और कॉजा प्रॉक्सिमा भी लगेगा। यानी सेम जैसे फायर इंश्योरेंस में सारे हैं वैसे ही मरीन इंश्योरेंस में। अब है आपका health insurance. Health insurance provides for payment of medical expenses. जब भी आपकी बीमार पड़ जाते हैं उस केस में आप अपना या अपनी फैमिली के लिए जो हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं वो टाइप का होता है बेसिक, मेजर, लॉन्ग, मेडिकल और डिसेबिलिटी। बेसिक में क्या होता है, इसमें जो आपके खर्चे होते हैं हॉस्पिटलाइजेशन में या डॉक्टर की सर्विस में वो कवर होते हैं। इसमें अचानक से कोई बीमारी हो जाए आपको तो वहाँ पे जैसे डिजास्टर हो जाए, कोई आपके साथ दुर्घटना हो जाए, एक्सीडेंट वगैरह हो जाए। इसमें जब आप लंबे समय तक, है ना, it cover nursing home charges for elderly people. Medical supplement, दवाइयाँ वगैरह जो होता है, जो मेडिकेयर प्रोग्राम्स वगैरह होते हैं वो, और डिसेबिलिटी यानी कि आपका शरीर का कोई हिस्सा डिसेबल हो गया जिसकी वजह से आप इनकम अब जनरेट नहीं कर सकते, तो it replace the income loss by the insured while the insured is unable to work. तो ये सारे आपके चार टाइप्स के हमने इंश्योरेंस देखे। अब लास्ट है हमारा कम्युनिकेशन सर्विसेज। कम्युनिकेशन सर्विसेज भाई वही बाबू सोना वाला, बाबू ने खाना खाया नहीं खाया वो वाला है यहाँ पे। Communication refers to exchange of idea, view, message between two और मोर पर्सन। कम्युनिकेशन का मतलब क्या है कि आपका कोई आइडिया अपना या कोई व्यू या आपका कोई मैसेज जो दो या दो से ज़्यादा पर्सन आपस में शेयर कर रहे हैं। कम्युनिकेशन बेसिकली पोस्टल सर्विस के थ्रू और टेलीकॉम सर्विस के थ्रू होता है। पोस्टल सर्विस में क्या है, the government at national and international level provide postal service. जो हमारी सरकार है वो नेशनल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर ये सर्विस को प्रोवाइड करती है।
<coughs> क्या क्या फीचर है इसके? सबसे पहला, all the postal service control करती है गवर्नमेंट। पोस्टल डिपार्टमेंट प्रोवाइड करते हैं हमें सर्विस नेशनल लेवल पर भी और इंटरनेशनल लेवल पर भी। पोस्टल सर्विस आजकल फाइनेंशियल सर्विस भी प्रोवाइड कर रहा है, पोस्ट ऑफिस आपने सुना होगा। Post office has also started speed post, जहाँ पे कम समय में जल्दी से जल्दी आपका स्पीड पोस्ट से जो आप चीज़ पहुँचाना चाह रहे हैं वो पहुँचता है। Post office also provide important service जैसे कि टेलीग्राफिक कम्युनिकेशन, और ये हाईली रिलायबल होता है। अब इसमें दो ड्रॉबैक्स भी हैं, स्पीड और bureaucratic. Due to slow speed and bureaucratic nature, businessman rely on private postal service called courier service. जो कोरियर सर्विस होता है, इनका स्पीड स्लो होने की वजह से जो प्राइवेट बिजनेसमैन वगैरह होते हैं वो प्राइवेट पोस्टल्स पर डिपेंड होते हैं, जैसे हम कहते हैं कोरियर सर्विस। कोरियर सर्विस में डेस्क टू डेस्क सर्विस होती है, पार्सल्स वगैरह जो आपके आते हैं वो कोरियर सर्विस से आते हैं। अब वेरियस फैसिलिटी जो पोस्टल डिपार्टमेंट है वो क्या क्या देती है, फाइनेंशियल में काफ़ी सारी स्कीम है जहाँ पे आप अपने पैसे को मोबिलाइज कर सकते हैं, फ्यूचर के लिए सेव कर सकते हैं, उसमें आपको ब्याज भी मिलता है। जैसे प्रोविडेंट फंड होता है, विकास किसान विकास पत्र, national saving certificate, monthly income, ये सारे वो अकाउंट है जिन्हें आप ओपन करवा के अपने पैसे को मोबिलाइज कर सकते हैं। मेल सर्विस में क्या क्या मिलता है? Mail service consist of transmission of articles, एक जगह से दूसरी जगह हमें अपना आर्टिकल भेजना है, रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी देनी है, है ना, ये सारी चीज़ें मेल सर्विस में आती है। मेल सर्विस पोस्ट ऑफिस और क्या क्या ऑफर करता है? UPC under postal certificate. This service is now rarely used, whereas this service was frequently used before courier service. Courier service से पहले इस सर्विस का इस्तेमाल किया जाता था, आज की डेट में यूपीसी का इस्तेमाल बहुत ही रेयर देखा जाता है। In UPC the sender will deliver the parcel और letter with ordinary post at specified counter of post office at extra nominal cost से वन और three envelope and have proof of posted letter. इसमें क्या होता है कि भाई हम पोस्ट ऑफिस जाते हैं, जो भी हमें पार्सल या लेटर देना है वो पोस्ट ऑफिस पे दे के आते हैं, पैसा भी दे के आते हैं और वहाँ पे हमें स्लिप भी मिलती है रिटर्न कि आपके पास प्रूफ है कि हाँ आपने पोस्ट ऑफिस में ये दिया है। Registered post, sender affixes more postal stamp on envelope and deliver at the counter. इसमें क्या होता है, जो सेंडर होता है जो भी वो डिलीवर करना चाह रहा है उस पर बहुत सारी स्टैम्प लगा देता है, ठीक है ना, और रिसीप्ट मिल ले लेता है उनसे। Then the postal authority will deliver that parcel letter to addresses only. अब यहाँ पे जो एड्रेस आपने लिखा है उसी एड्रेस पर पहुँचाया जाता है। Whereas letter send under UPC may reach addresses और मे नॉट. यूपीसी के तहत आपके एड्रेस पर पहुँचे ना पहुँचे वो अलग बात है, लेकिन रजिस्टर्ड पोस्ट में पहुँचता है। Parcel post, it is a service of postal department for sending parcel through the post across the country as well as outside. आपको इंडिया के अंदर या इंडिया के बाहर कहीं पर पार्सल करना है तो वहाँ पे हम पार्सल पोस्ट का इस्तेमाल करते हैं। फिर आता है हमारा स्पीड पोस्ट।
It is a service to send the mail as fast as possible. जब हम जल्दी कहीं पर कुछ भेजना चाह रहे हैं, बेसिकली शादी के कार्ड वगैरह भेजते हैं, तब वहाँ पे इसका इस्तेमाल करते हैं। In this the post office provide time bound delivery of mail, letters and other document. अगर आप जल्दी टाइम पर किसी चीज़ को भेजना चाहते हैं, मेल्स को, लेटर्स को, डॉक्यूमेंट्स को, तो वो वहाँ पे भेजे जाते हैं। इनके चार्जेस जो होते हैं वो थोड़े ज़्यादा होते हैं ऑर्डिनरी मेल से। कोरियर सर्विस मैंने बताया था, डेस्क टू डेस्क आपके घर तक सामान को लाया जाता है, है ना। बेसिकली प्राइवेट जो सेक्टर्स होते हैं वो इसको करते हैं। और अदर सर्विस में इंटरनेशनल मनी ट्रांसफ़र, आपको इंडिया से कहीं बाहर पैसा भेजना है या ई बिल पोस्ट फैसिलिटी, ये सारी चीज़ें पोस्ट ऑफिस देता है। लास्ट है हमारा telecom service. Telecom service are the backbone of every business activity. In the absence of telecom service every business activity will remain as a dream only. Telecom service एक बैकबोन है किसकी? बिजनेस एक्टिविटी की। अगर आपके पास टेलीकॉम सर्विस नहीं है तो आप किसी भी बिजनेस एक्टिविटी को बस सोच सकते हो, हकीकत नहीं कर सकते। There are lot of development in convergence of telecom, IT, electronic and media industry world wide. आज की डेट में काफ़ी सारा डेवलपमेंट हो गया है। Government of India has developed telecom policy framework 1999 and broadband policy 2004 to realise the dream and India vision of becoming IT super power by the year 2025। Government ने टेलीकॉम पॉलिसी फ्रेमवर्क 1999 में और ब्रॉडबैंड पॉलिसी आई 2004 में, ताकि हमारा इंडिया का अपना एक अच्छा आईटी सेक्टर्स हो। Various types of telecom service, सबसे पहला cellular mobile service, it include all mobile telecom service, जो आप वॉइस से बात करते हो, नाइन वॉइस से, मैसेज से, डाटा थ्रू से, पीसीओ से, ये सारे हमारे सेलुलर मोबाइल सर्विस में आते हैं। Radio paging service, it is an affordable means of communication, it transfer information to person even when they are mobile. It is a way of information broadcasting solution. जैसे रेडियो पैकिंग सर्विस में क्या होता है, ट्यून से या न्यूमेरिकल वैल्यू से, अल्फा से, जैसे पुलिस वाले होते हैं वो ज़्यादा करते हैं इस चीज़ को। Fixed line service, these are primarily connected through fiber optic cables laid across the country. They provide interconnectivity other types of telecom service. ये फिक्स्ड लाइन जो सर्विस होती है, जो आप फ़ोन के थ्रू जो कनेक्शंस वगैरह होते हैं वो। केबल सर्विस में क्या होता है, these are linkage and switch service within licence area of operation to provide entertainment service. ये जो डिश वगैरह जो लगी होती हैं, पहले एक लोकल डिश वगैरह लगती थी, केबल्स लगती थी, उसके थ्रू डिश आती थी, फिर डी टी एच टाटा स्काई आया। वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल, ये जो सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन होता है, जो भी बिजनेसमैन होते हैं और जो गवर्नमेंट एजेंसी होती है, जो हाईली फ्लेक्सिबल और ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन करते हैं अर्बन और रूरल एरिया में, उनको ऑफर किया जाता है, ठीक है ना। It can be use to provide newspaper online या मार्केट रेट्स या टेली एजुकेशन, ये सारी चीज़ें। फिर लास्ट है आपका डी टी एच, ये अभी जो केबल सर्विस था उसका ये अपडेट फॉर्म है D T H. It is a direct satellite based media service provide by a cellular company. जो हमारी सेलुलर मोबाइल कंपनीज वगैरह होती हैं वो प्रोवाइड करती हैं। इस सर्विस को रिसीव करने के लिए आपके पास एक डिश एंटीना होना चाहिए और सेटअप बॉक्स होना चाहिए। यहाँ पे आपको फोटो भी दे रखा है, बहुत लोगों के घर पे भी लगा हुआ है ये डिश एंटीना और ये सेटअप बॉक्स।
These service are provided by DTH service provider और उसमें बहुत सारे चैनल्स होते हैं, ये चैनल टीवी पे हम देख सकते हैं, है ना, बिना किसी केबल नेटवर्क के। तो ये था आपका चैप्टर फोर business services और आज हमने इस चैप्टर को फिनिश कर दिया है। अगली वीडियो में हम इसका चैप्टर फाइव स्टार्ट करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all.